नमस्कार दोस्तों, welcome to GK tricks. इस वीडियो से हम राजस्थान की आर्थिक समीक्षा 2020-21 के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे, वो मैं आपके सामने रखूंगा। ये वीडियो RAS एग्जाम्स के लिए काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। और देखिए, जो भी स्टूडेंट RAS की तैयारी कर रहे हैं, जिन्हें थोड़ा सा भी डर लग रहा है कि मेरा प्री क्लियर होगा या नहीं होगा, उनसे मैं एक बात कहूँगा कि लास्ट बार जिन स्टूडेंट के अट्ठावन प्रश्न सही हुए थे काट पीट कर, उनका सिलेक्शन हुआ था प्री एग्ज़ाम में। इस बार आप डेढ़ सौ में से सत्तर या पंचहत्तर प्रश्न अगर आप सही कर पाते हैं तो भी आप अच्छे अंकों के साथ पास हो सकते हैं। तो आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। जो ये इकोनॉमिक सर्वे हैं, इनमें से हर बार डायरेक्टली दस प्रश्न और इनडायरेक्टली पाँच से लगाकर दस प्रश्न बनते हैं। तो ये काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है। आप ईमानदारी के साथ हमारे वीडियो को फॉलो करिएगा। जितने भी फैक्ट मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ वो आपको कहीं पर लिख लेने हैं और बार बार इनका रिवीजन करना है। एग्जाम के टाइम आपको एक बार इनको वापस देकर जाना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का आधार वर्ष है उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार छः, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार बारह या फिर दो हज़ार पंद्रह सोलह। देखिए यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होगा, औद्योगिक उत्पादन सूचकांक का आधार वर्ष है दो हज़ार ग्यारह बारह। ये आप कंटिन्यूसली ध्यान रखिएगा। दो हज़ार सोलह और दो हज़ार जो अठारह में RAS के पेपर हुए थे, उनमें शायद राजस्थान का जो थोक मूल्य सूचकांक है इसका आधार वर्ष पूछा गया था। तो ये कितना है? ये है उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार, ये आप ध्यान रखिएगा। और अखिल भारतीय स्तर पर थोक मूल्य सूचकांक का आधार वर्ष है दो हज़ार ग्यारह बारह। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में राज्य की कुल अधिष्ठापित ऊर्जा की क्षमता कितनी है? दिसंबर दो हज़ार बीस तक का आंकड़ा आर्थिक समीक्षा में दे रखा है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो राज्य की कुल अधिष्ठापित ऊर्जा की क्षमता है इक्कीस हज़ार आठ सौ छत्तीस मेगावाट। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और नीचे वाला फैक्ट भी आपको ये ध्यान रखना है कि राजस्थान का जो थोक मूल्य सूचकांक है वो दो हज़ार बीस इक्कीस में कितना रहा है? तो तीन सौ चौंतीस पॉइंट उन्नीस, ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। जनगणना दो हज़ार ग्यारह में राजस्थान की शहरी जनसंख्या कितनी रही है? तो देखिए यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होगा चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत। ये फैक्ट आप जरूर ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगर हम संख्या की बात करें तो एक पॉइंट सत्तर करोड़ लगभग ये जनसंख्या रही थी शहरी। और इसके अलावा नीचे वाला फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा, ग्रामीण जनसंख्या कितनी रही थी दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में राजस्थान की? पाँच पॉइंट पंद्रह करोड़ या फिर प्रतिशत में बात करें तो पंचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत। तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं।
वर्ष 2020-21 में प्रति व्यक्ति आय स्थिर कीमतों पर कितनी रही? देखिए दो प्रकार की कीमतें होती है, एक स्थिर और एक प्रचलित, तो आपको अलग अलग ध्यान रखना है। तो स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय रही है इस बार बहत्तर हज़ार दो सौ संतानवे, तो ये आप ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगर आपसे प्रति व्यक्ति आय प्रचलित कीमतों पर पूछ ले तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, एक लाख नौ हज़ार तीन सौ छियासी। चलिए आगे चलते हैं। सकल घरेलू सकल राज्य घरेलू उत्पाद स्थिर कीमतों पर वर्ष 2020-21 में कितना रहा है? तो ये कितना रहा है? देखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, छः लाख तैंतालीस हज़ार दो सौ बाईस करोड़। आप ध्यान रखिएगा। लास्ट में आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि लास्ट में तीन बार दो आ रहे हैं, तो आपको किसी भी प्रकार से ये आंकड़ा याद होना चाहिए। ये स्थिर कीमतों पर आंकड़ा है, ये आप ध्यान रखिएगा सकल राज्य घरेलू उत्पाद का। और अगर आपसे सकल घरेलू राज्य उत्पाद की प्रचलित कीमतों का जो आंकड़ा अगर आपसे पूछ लिया जाए 2020-21 का, तो ये कितना है? नौ लाख सत्तावन हज़ार नौ सौ बारह करोड़ रुपए। तो ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। देखिए यहाँ पर एक और फैक्ट है, देखिए यहाँ पर एक और फैक्ट है कि जो वर्ष रहा है दो हज़ार उन्नीस बीस, उन्नीस बीस में जो स्थिर कीमतों पर सकल घरेलू राज्य उत्पाद था वो कितना था? वो था छः लाख अट्ठासी हज़ार सात सौ चौदह करोड़। तो इस बार लास्ट बार की तुलना में कम रहा है, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। सकल राज्य घरेलू उत्पाद प्रचलित कीमतों पर वर्ष 2020-21 में कितनी वृद्धि हुई है? पिछली बार की तुलना में इस बार कितनी वृद्धि हुई है? तो देखिए इस बार वृद्धि ना होकर इसमें कमी हुई है। तो कितने प्रतिशत कमी हुई है? माइनस चार पॉइंट एक एक प्रतिशत की कमी हुई है प्रचलित कीमतों पर, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और स्थिर कीमतों पर भी कमी रही है, जस्ट मैंने आपको आपको यहाँ पर आगे बताया था। यहाँ पर आप देखिए लास्ट बार ये रही थी, इस बार ये रही है, तो इसमें माइनस रहा है, तो ये माइनस वृद्धि कितनी है? तो ये आप ध्यान रखिएगा माइनस छः पॉइंट छः एक। तो ये दोनों फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। यहाँ ऊपर जो ये फैक्ट है ये प्रचलित कीमतों पर, नीचे वाला फैक्ट है स्थिर कीमतों पर। आगे चलते हैं। सकल राज्य मूल्यवर्धन में कृषि क्षेत्र का योगदान स्थिर कीमतों पर वर्ष 2020-21 में रहा है। तो देखिए तीन क्षेत्र होते हैं प्रमुखतः, एक होता है कृषि क्षेत्र, एक होता है उद्योग क्षेत्र और एक होता है आपका सेवा क्षेत्र। तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वो होगा कृषि क्षेत्र का योगदान रहा है।
स्थिर कीमतों पर उनतीस पॉइंट पैंतालीस प्रतिशत, ये आप ध्यान रखिएगा। उद्योग क्षेत्र का योगदान रहा है अट्ठाईस पॉइंट पंद्रह प्रतिशत और सेवा क्षेत्र का योगदान रहा है बयालीस पॉइंट चालीस प्रतिशत। ये किस कीमतों पर है? तो स्थिर कीमतों पर। प्रचलित कीमतों पर आप अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, प्रचलित कीमतों पर रहा है कृषि का योगदान उनतीस पॉइंट सतहत्तर प्रतिशत, उद्योग का रहा है चौबीस पॉइंट अस्सी प्रतिशत और सेवा क्षेत्र का रहा है पैंतालीस पॉइंट तैंतालीस प्रतिशत। ये सारे फैक्ट इंपॉर्टेंट है, आप किसी को भी नहीं छोड़ सकते हैं। अगर एक दो बार भी आप इनको वापस पढ़ लेंगे तो आपको ये याद हो जाएंगे। और एग्जाम में जो भी आपको ऑप्शन मिलेंगे वो इतने भी क्लोज क्लोज नहीं मिलेंगे, अलग अलग मिलेंगे, लेकिन अगर आपका एक बार भी अच्छे से पढ़ रखा है तो आप आसानी से इसको सही करके आ जाएंगे। आगे चलते हैं। 2011 की जनगणना में राजस्थान का शहरी लिंगानुपात कितना रहा था? तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा, राजस्थान का शहरी लिंगानुपात रहा था 2011 की जनगणना में 914 प्रति 1000 पुरुष, तो ये आप ध्यान रखिएगा। और देखिए 2001 में कितना रहा था शहरी लिंगानुपात? तो ये रहा था 890, यानी कितनी वृद्धि हुई है? तो 24 की वृद्धि हुई है। तो ये आप फैक्ट ध्यान रखिएगा। ग्रामीण लिंगानुपात की बात करें 2011 की जनगणना में राजस्थान का, तो ये रहा है 933, 2001 में कितना था? तो 930। तो इस लास्ट बार की तुलना में इस बार वृद्धि हुई है प्लस तीन की, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। 2011 की जनगणना में राजस्थान की शहरी साक्षरता कितनी रही है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा शहरी साक्षरता रही है उनासी पॉइंट सत्तर प्रतिशत। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। और ग्रामीण साक्षरता दर रही है इकसठ पॉइंट चार प्रतिशत। आगे चलते हैं। वर्तमान में कुल कितने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं? तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा पंद्रह सौ छियासठ, ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, तो ये आप ध्यान रखिएगा। कुल राष्ट्रीयकृत बैंक कितने हैं? तो ये है चार हज़ार दो सौ बहत्तर निजी बैंक है, चौदह सौ उनब्बे विदेशी बैंक के साथ और लघु वित्त बैंक हैं तीन सौ इक्यावन। तो ये सारे फैक्ट आप ध्यान रखिएगा, ये सभी फैक्ट राजस्थान के संदर्भ में है। आगे चलते हैं। राजस्थान के औद्योगिक विकास को गति देने वाली शीर्ष संस्था कौन सी है? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, जो रिको है ये राजस्थान के औद्योगिक विकास को गति देने वाली शीर्ष संस्था है। इसकी फुल फॉर्म भी आप ध्यान रखिएगा, राजस्थान राज्य औद्योगिक विकास एवं विनियोग निगम लिमिटेड। आगे चलते हैं। राजस्थान से निर्यात होने वाली शीर्ष वस्तुएं कौन सी हैं? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा ये सभी जितनी भी वस्तुएं दे रखी है ये शीर्ष वस्तुएं हैं, शीर्ष पांच वस्तुएं। तो कौन कौन सी है? इंजीनियरिंग वस्तुएं, कपड़ा, हस्तशिल्प, रत्न एवं आभूषण और धातु। ये पांच शीर्ष वस्तुएं हैं जिनका राजस्थान से निर्यात होता है। तो सभी हमारा करेक्ट आंसर होगा।
राजस्थान में कितने प्रकार के खनिजों का भंडार है? देखिए करेक्ट आंसर होगा इक्यासी प्रकार का राजस्थान में खनिजों का भंडार है। जो ये नए आंकड़े दे रखे हैं आर्थिक समीक्षा के, इसमें यही दे रखा है, तो आपको यही ध्यान रखना है। और कुल कितने प्रकार के खनिजों का उत्खनन किया जाता है? तो सत्तावन प्रकार के खनिजों का उत्खनन किया जाता है। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। निम्न में से किस खनिज का राजस्थान एकमात्र उत्पादक है? सीसा एवं जस्ता अयस्क, सेलेनाइट, वोलेस्टोनाइट या फिर सभी। देखिए करेक्ट आंसर होगा राजस्थान एकमात्र उत्पादक है इन सभी का, तो सभी हमारा करेक्ट आंसर होगा। और राजस्थान का लगभग पूरा उत्पादन में योगदान है चांदी का भी, चांदी में भी, जिप्सम में भी और कैल्साइट में भी। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। हाल ही में जो रीट का एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया था कि जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है, तो कौन सा है? राजस्थान। तो ये आप ध्यान रखिएगा, राजस्थान इन सभी में प्रथम ही है, चांदी में, जिप्सम में और कैल्साइट में। तो ये आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान में कुल प्रधान खनिजों के कितने खनन पट्टे हैं? तो देखिए यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होगा एक सौ छिहत्तर प्रधान खनिजों के खनन पट्टे हैं राजस्थान में। और राजस्थान में कुल अप्रधान खनिजों के खनन पट्टे कितने हैं? तो चौदह हज़ार नौ सौ बयासी। तो ये दोनों आप फैक्ट ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है राजस्थान सरकार द्वारा जो श्रमिकों को न्यूनतम मजदूरी दी जाती है उसके संबंध में? तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले दे रखा है अकुशल श्रमिक दो सौ पच्चीस रुपये, अर्धकुशल श्रमिक दो सौ सैंतीस रुपये, कुशल श्रमिक दो सौ उनपचास रुपये, उच्च कुशल श्रमिक तीन सौ निन्यानवे रुपये। देखिए यहाँ पर जो सही सुमेलित नहीं है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ, जो उच्च कुशल श्रमिक है इनको राशि दी जाती है दो सौ निन्यानवे रुपये। यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे दे रखा है, इसके कारण ये गलत है। बाकी जितने भी फैक्ट है ये सभी सही है, तो ये चारों फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। राजस्थान सरकार द्वारा मुख्यमंत्री युवा संबल योजना कब प्रारंभ की गई? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा मुख्यमंत्री युवा संबल योजना ये प्रारंभ की गई एक फरवरी 2019 से। तो ये फैक्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप ध्यान रखिएगा। और जो मुख्यमंत्री युवा संबल योजना है ये क्या है? देखिए इसके अंतर्गत बेरोजगारों को भत्ता दिया जाता है। तो पहले इसमें पुरुषों को दिया जाता था तीन हज़ार रुपये, महिला ट्रांसजेंडर और जो दिव्यांगजन है उनको साढ़े तीन हज़ार रुपये दिए जाते थे। और इसकी अधिकतम जो एक विद्यार्थी को दिया जाता है दो वर्ष के लिए दिया जाता है, इससे आगे नहीं दिया जाता है। लेकिन वर्तमान में इसकी जो राशि है वो बढ़ा दी गई है। जो पुरुषों की राशि है वो तीन हज़ार से चार हज़ार हो गई है और जो महिला ट्रांसजेंडर और दिव्यांगों के लिए साढ़े तीन हज़ार थी इसको साढ़े चार हज़ार कर दिया गया है, यानी एक हज़ार रुपये की बढ़ोतरी की गई है। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा।
नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार के आकलन के अनुसार राजस्थान में सौर ऊर्जा की कितनी विद्युत उत्पादन क्षमता विद्यमान है? देखिए ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 142 गीगावाट, ये आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। मार्च 2020 तक राजस्थान की सड़कों की कुल लंबाई थी। देखिए ये लेटेस्ट आंकड़ा है जो कि इस बार की जो आर्थिक समीक्षा इसमें दे रखा है, तो आपको यही ध्यान रखना है मार्च 2020 तक का। तो मार्च 2020 तक राजस्थान की सड़कों की कुल लंबाई थी दो लाख उनसत्तर हज़ार अट्ठाईस पॉइंट सोलह किलोमीटर। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आंकड़ा है, इसको आपको ध्यान रखना है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण कब शुरू की गई? देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर होगा 20 नवंबर 2016 को शुरू की गई प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण क्षेत्रों में। तो ये आप ध्यान रखिएगा, सेकंड नंबर ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं। राजस्थान की सर्वाधिक शहरी आबादी वाले जिलों का अवरोही क्रम यहाँ पर आपको बताना है, यानी सबसे अधिक किस जिले की जो शहरी आबादी है, उसके बाद में कम किसकी है, तो ज़्यादा से कम की ओर चलना है। तो देखिए यहाँ पर जो इसका करेक्ट आंसर होगा सर्वाधिक शहरी आबादी वाला जिला है कोटा। उसके बाद में यहाँ पर देखिए जोधपुर नहीं आएगा, जयपुर आएगा। तो कोटा, जयपुर, अजमेर, उसके बाद में आएगा जोधपुर और बीकानेर। तो इनका क्रम आप ध्यान रखिएगा। कोटा की जो कोटा जिले की शहरी आबादी है ये कितने प्रतिशत है? ये है साठ पॉइंट तीन एक प्रतिशत। तो ये आप ध्यान रखिएगा। सबसे कम शहरी आबादी की अगर हम बात करें तो ये है डूंगरपुर की छः पॉइंट तीन नौ प्रतिशत, उसके बाद में बाड़मेर, फिर बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और जालोर की। ये सारे आंकड़ा दे रखे हैं इकोनॉमिक सर्वे के अंतर्गत, तो इन सभी के बारे में आपको ध्यान रखना है। आगे चलते हैं। राजस्थान जन आधार योजना को लागू करने की घोषणा किस बजट में की गई थी? देखिए करेक्ट आंसर होगा 2019-20 में, ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? एक नंबर एक कार्ड एक पहचान के उद्देश्य को पूरा करने के लिए ये योजना शुरू की गई थी। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। राजस्थान की नवीन पर्यटन नीति कब लागू हुई? देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में आप जरूर ध्यान रखिएगा। राजस्थान की नवीन पर्यटन नीति ये लागू हुई है 9 सितंबर 2020 को। तो ये फैक्ट काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, ये आप ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा नीचे वाले फैक्ट भी काफ़ी अधिक इंपॉर्टेंट है, इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। 2020 में जो 2020 का पूरा वर्ष रहा है, इसमें कुल एक सौ पचपन पॉइंट छः तीन लाख पर्यटकों ने राजस्थान का भ्रमण किया है, जिसमें से जो स्वदेशी पर्यटक है वो कितने हैं? एक सौ इक्यावन पॉइंट सत्रह लाख और विदेशी पर्यटक कितने हैं? चार पॉइंट चार छः लाख। तो ये फैक्ट आप जरूर ध्यान रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं, कोरोना काल में दूरदर्शन राजस्थान पर सभी कक्षाओं के लिए रोज कितने घंटे का शिक्षा कार्यक्रम प्रसारित किया जाता था? देखिए फर्स्ट बात आप ये ध्यान रखिएगा, कहाँ पर किया जाता था? दूरदर्शन राजस्थान पर। और ये कितने घंटे किया जाता था? तो सवा तीन घंटे। ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। नीचे वाला फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा कि ऑडियो शिक्षण सामग्री में आकाशवाणी के द्वारा प्रतिदिन पचपन मिनट का शिक्षण करवाया जाता था। तो ये भी फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना कब आरंभ हुई? देखिए करेक्ट आंसर होगा एक सितंबर दो हज़ार उन्नीस को प्रारंभ हुई है आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा योजना। ये आप ध्यान रखिएगा। शुरुआत में इसमें सामान्य बीमारी के लिए तीस हज़ार रुपये दिए जाते थे और गंभीर बीमारियों के लिए तीन लाख रुपए। ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। इसका नवीन चरण कब आया? तीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। इसके अंतर्गत अब सामान्य जो बीमारी है इसके लिए पचास हज़ार रुपये, गंभीर बीमारियों के लिए साढ़े चार लाख रुपए दिए जाते हैं। इसके अंतर्गत कुल कितनी बीमारियों को कवर किया जाता है? पंद्रह सौ छिहत्तर। तो ये आप ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, मुख्यमंत्री राजस्थान आर्थिक सुधार सलाहकार परिषद का गठन कब हुआ? देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, सात मार्च दो हज़ार बीस को। ये आप ध्यान रखिएगा। इसके अंतर्गत आर्थिक सलाहकार कौन बने? डॉक्टर अरविंद मायाराम। तो इनका नाम भी आप ध्यान रखिएगा, डेट भी आप ध्यान रखिएगा, सात मार्च दो हज़ार बीस, लेटेस्ट है। आगे चलते हैं फिर दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार राजस्थान की अनुसूचित जाति कितने प्रतिशत है? देखिए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा सत्रह पॉइंट आठ प्रतिशत, ये आप ध्यान रखिएगा। और अगर हम राजस्थान की अनुसूचित जनजाति की बात करें प्रतिशत में तो ये कितनी है? तेरह पॉइंट पाँच प्रतिशत। भारत के संदर्भ में बात करें कि भारत की कुल अनुसूचित जाति कितनी है तो सोलह पॉइंट छः प्रतिशत यहाँ पर ये दे रखा है। और भारत की कुल अनुसूचित जनजाति कितनी है तो आठ पॉइंट छः प्रतिशत। ये चारों फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको सत्य कथन बताना है। राजस्थान का बाल लिंग अनुपात आठ सौ अट्ठासी प्रति एक हज़ार पुरुषों पर, भारत का बाल लिंग अनुपात नौ सौ उन्नीस प्रति एक हज़ार पुरुषों पर, भारत की साक्षरता दर सेवेंटी थ्री प्रतिशत, राजस्थान की साक्षरता दर सिक्सटी सिक्स पॉइंट एक प्रतिशत या फिर सभी।
देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा, यहाँ पर जितने भी ये फैक्ट दे रखे हैं ये सभी सत्य हैं, तो हमारा करेक्ट आंसर होगा सभी। तो ये चारों जो फैक्ट है ये आपको कंट्रेस्टली ध्यान में रखने हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं। 2011 की जनगणना में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना रहा है? तो देखिए यहाँ पर भारत के संदर्भ में पूछ रहे हैं, आगे हमने राजस्थान के संदर्भ में देख लिया है। तो राजस्थान में तो कुल जो शहरी जनसंख्या है वो कितनी है, चौबीस पॉइंट नौ प्रतिशत, और जो ग्रामीण जनसंख्या है पंचहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत। लेकिन यहाँ पर हमसे पूरे देश के स्तर पर पूछ रहे हैं, भारत के स्तर पर, तो भारत की कुल शहरी जनसंख्या है इकतीस पॉइंट एक प्रतिशत। नेक्स्ट आगे चलते हैं। भारत की दशकीय वृद्धि दर कितनी रही है? तो देखिए यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा, भारत की कुल दशकीय वृद्धि दर रही है सत्रह पॉइंट सात प्रतिशत। तो ये आप ध्यान रखिएगा 2001 से 11 के मध्य। और राजस्थान की दशकीय वृद्धि दर कितनी रही थी? तो ये रही थी इक्कीस पॉइंट तीन प्रतिशत। तो ये आप फैक्ट ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। अब देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे फर्स्ट वीडियो के, ये मैंने आपके सामने रखे हैं। यहाँ पर देखिए आप वीडियो को पॉज करके जितना भी ये जो जनगणना से संबंधित आंकड़े दे रखे हैं ये आप देख सकते हैं। इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी जिसका नाम है GK Tricks Education। और देखिए जितने भी इकोनॉमिक सर्वे में इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपके सामने रखने वाला हूँ, तो आप चैनल से जुड़े रहिएगा और अपने अधिक से अधिक फ्रेंड के साथ इस वीडियो को शेयर करके हमें मोटिवेट भी ज़रूर करें वीडियो को। तो इस वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।